आज हमारे साथ खारगर वाटफाईव की बीजेपी नगरसेविका लीना ग्रड मैडम है आपने पनवेल महानगर पालिका द्वारा जो टैक्स परणाली लागू की गए है उसके खिलाप आपने लीगल नोटिस दी है ये पूरा मामला क्या है क्यों ये आम लोगों पर एक तर वह दरसल है क्या जिसको लेकर आपने इसका कानूनी विरोत किया है पनवेल महानगर पालिका की स्थापना अक्तोबर 2016 में हुई थी और उससे हिसाब से अभी हमारे हमारा जो खारगर नोड है कलंबोरी नोड है कामोठा तलोजा खंदा कॉलोनी इस सारे नोड पहले हमारे स सिट्को यानि City and Industrial Development Corporation तो इनके अंडर नोड होने के बावजूत यहां पर कैसे है जो डेवलेप्मेंट है यहां प्लानिंग है वो सारा सिट्को का है सिट्को नोड हमारे नोड को डेवलप किया है प्रॉपर्ली डेवलप किया है यहां देखेंगे कि यहां पर हार जगह पे फूट पाज बने हैं रेनेज है स्टीट लाइट्स है यहां पे स्टीट प्लांट है गोल्फ कोर्स है सेंट्र पार्क है रेनेज सिस्टम है स्टॉम और डेनेज है यहां किसी सिगनलिंग है ट्राफिक सिगनलिंग सारा काम यहां पर सिट्को ने अल्रेड किया है मिस आपक हमें खाले मेंटेंग करना है PMC को तो मेंटेंग करने के लिए PMC ने जनुन टैक्स सिंपल टैक्स लगाना चाहिए जो कि हम आपक्षार रखते हैं पनवेल महानगर पालेका से पर इन्हों ने आज की टैक्स लगाए हैं और देखे तो कोई भी बोलेगा कि क्या लगाया है इन पे ये भी लुए हैं जो के हम मनुसूर नहीं है इसकी खिलाफ हम ने आवज इठाई है अब सक्तारूर बईजेपी की नगर सिवीका हैं और यह टैक्स जो इंपोश किया गया है, जाहिर सी बात है महानगर पालिका और सक्तारूर दल ने किया हुआ है, तो यह गलती किससे हुई है। पर यहां पर ऐसा दिखने को मिलता है कि यहां जो सत्तधारी पक्षय है वो लो उसके कुछ नेता किसे हमारी सभागर निता जी है परेश जी ठाकुर उन्होंने इसे बिना किसी से पूछे महा सभा में इसको मंजूर करवा लिया और इस तरह से रूलिंग पार्टी गलत तरीके से परवेल महानगर पालिका चला रही है और कॉमन पब्लिक पर अन्याय कर रही है चुक्कि अभी 2016 की महानगर पालिका है तो यह पहली बार प्रोफटी टैक्स को होता है करने का प्रस्ताव कब आया था महासबा हमारी महासबा हुई अलशिक गणापर महानगर पालिका कोई था हमें नाई महानगर पालिका सब्सक्राइब तो पहले साल आपालिका पर्णाफर उसका तरह हमारे परानी पनचाय थी का हमुआ था हम्मार उसका दर होता है उसी दर में हमें पहले साल उन्होंने लगाना चाहिए, मतलब आस पर सेक्शन 129A, कि जो हमारा ग्राम पंचत का जो दर था, उसी दर में पहला साल टाक्स होना चाहिए, और सेकेंड एर हम लोगों का जो होना चाहिए, किसी भी आर्थिक वर्ष, जैसा अभी हमारा 2017 और 2018, यह होना चाहिए था मंजूर, वह भी नहीं हुआ, डारेक्ट 17 जन्वरी 2019, इस तिन हमारी महासभा हुई, और उस तिन महासभा में टैक्स का मामला सामने आया, और इतना टैक्स हमारा टैक्सिबल वैल्यू इतना है, इतना रेट रहेगा, ऐसे मानने ता मिली, पहले पिछले द महानगर पालिका करना चाहिए था, और कैसा होता है कभी भी पहले साल तो आपको ग्राम पंजद का रेट लगता है, सेकेंड यर में आपको 20 परसंट भी टैक्स लगता है, फिर 40 परसंट, 60 परसंट, 80 परसंट, 100 परसंट, इस प्रकास से टैक्स रेट होता है, बड़ युन से उन्होंने स्विकार किया कि ये गल्ती हुई? कि इस बात को गंवरता से लेना हुई, और महानगर पालिका इस आर्थिक वर्स्थ का ठराव मनजूर करना पड़ेगा, उन्होंने 2-3 साल में ठराव भी नई लिया है, इस उन्होंने गल्ती मनजूर की है, तो इसका मतलब यह हुआ कि महानगर पालिका को अपनी गल्ती कि इतना tax हमें मानने नहीं है, फिर उसके बाद लोगों का public agitation देखके, इन्होंने 30% हमारा 6 April 2021 में, एक महासभा हुई, उस टाइम 30% रेटेबल वैल्यू है, वो कम किया गया, लेकि मेरा कहना ऐसे है, जब सबजी की किमत 10 रुपया है, अब उसको 100 रुपया लगा रहे हैं, इसको बनता नहीं है, जब वो चीज यह नहीं इतनी महेंगी तो उसको आप इतना महेंगा बता के, फिर डिसकाउंट दे रहे हो, मतलब आपके इसको अन्याय कारी कर, परवेल महानगर पाली की जन्ते के उपर इन लोग ने लगाया है, अगर हम पिछले कुछ दिनों की बा लीगल अड़ाय है चल रही है क्योंकि एसपर सेक्शन 131 & 132 कि कुसी भी सेवा पर अभी हमारे हैं देखेंगे पनवेल महानगर पाली का में, तो जो सेवा हमें मिल रहे हैं, जो स्टीट लाइट्स हैं, वाटर सप्लाय हैं, पेल लगाना हो, ट्रेनेज हैं, सारी सेवा हमे आ पया हूँ, तो इसी सेवाओं के लिए, सेंब सर्विसस के लिए हम से म्हानगर पाली का भी हम, से वह से टेक्स मांघ रही है तो जो अब स तरह लिगानेवारche हैरे का सेशान 155,000 रूप्ष कर रहा है 10 times more, सेवा एक हो है, वाट भी मांगने वाले दो औब कंपन होगी य आगे चल रहे हैं अभी आपने फाइनली उनको नया कुछ नोटीस बेजा हुआ है क्या काहना कोई जवाब पन्विल महानगर पालिगा के तरफ से आया है कोई जवाब उनसे नहीं आया है उन्हें खाली जल्दी है कि जल्द से जल्द लोगों से हमें टैक्स मिले वसुली हो वसुली चल रहे हैं के एक्चुली हरे पर्सनल मेसेज जा रहा है गनेश देश्म spins नामसे इससे परिस अमय नामसे कभी किसी महापालिका में ऐसा परिसतों मैसे आयुख के नाम से कहीह कभी नहीं गया है यह पर यहाद पे इतना ग्रीड है इतना लालच है किता जल्द हम ल हैं एक अलग तरीके से कि आपको नहीं बरेंगे तो आपको पैलेटी लगेगी जबती आएगी जबकि हमारी जो डेट थी लास्ट डिव डेट 31st मार्च 2023 थी इस पट इन्होंने प्रेशर में आप जानमुझ के लोगों को डराने के लिए उसको वान रिडूस करके 31st मार्च 2022 लोग और सब्सक्राइब करने लोगों को प्रेशराइज कर रहे इसका इंपक्ट आपके से देख रही है अगर इसी तरह से मनमानी चलती रही तो जो सिटको जोन है उसके जो नागरीख है जो उसके जो संपत्ती धार है कुए उनको कितना बड़ा नुक्सान हो सकता है काफ एक साल तो पूरे दुकाने बन थी, अभी छे महनों में खली चार बजे तो दुकाने चल रही है, तो इसमें कम पैसा कमाने पा रहे हैं, पेट ने भर पा रहे हैं, तो टैक्स कहां से भरेंगे, इनको इतना भी शरम नहीं है महारवर पालिका को, कि आप लोग किस तरह से आप टैक्स लगा रहे हैं लोगों के उपर, कितना अन्याय कर रहे हैं जो चंता के ऊपर, और इसमें सत्ताधारी भी उससा चामिल है, सत्ताधारी प्रशासन दोलों मील कर, हाथ में हाथ लेकर इस सब काम कर रहे हैं, आपको नहीं लगता कि आपने सत्तारूर दल के साथ, मैं जाना पूस्य करने के लिए नहीं आए हो, कोई भी पार्टी हो मुझे पार्टी से कुछ मत आये नहीं है, दुष्मन नहीं है, पर यहां पर चल रहा है हमारा अगर पाले काम है, विक्स मुझे चंता ने चुनिके दिया है, मेरा काम है क्यों जो भी करूं जो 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 आप लोगों हमसे इतना जादा आगर हमारा फंड आप यूज करने नहीं देते हैं जो हमारा अधिकार है उस करने का यहां पर हमारा उस नहीं होता है क्योंकि आपका शुड़को एरिया है तो इस तरह से जब महानगर पालिका अन्याय कर रही है कोई काम यहां पर होने नहीं है तो टैक्स के ओपर है हम लोग आपको एक तरफ टैक्स की जबर मासूली में लगी है और दूसरी तरफ यह है कि नगर्सोकों का जो नीजी फंड है जो विकास के लिए अलेडि जो जनता के काम के लिए दिया जाता है अगर उसका इस्तमाल नहीं किया जा रहा है या नहीं कंगे करने दिया जारा है इस भी जिम्यदार से अधिकार हमें दिखा रही है जैसा कि आपने कुद कहा कि अभी कमिश्टर के नाम से जबरन टैक्स वसूली की नोटीस धी जारे जब कि आपके अगली क्या होगी आगर यहां से अगर न्याय नहीं मिलता है जो सिटको जोन के नागरीक हैं तो इन लोगों के लिए आपका अगला स्ट्रिप क्या होगा अगर स्ट्रिप हमारा यह है कि हम बॉम्बे हाई कोट में जन्ही त्याची का दाखिल करने वाले हैं इस साथ चार-पंच दूनों में हो भी जाएगी हमने फाइनल नोटीस महानावपालिका को दे दिया है किस तरह से आपने गलट टेक्स लगाया है गयर कानूनी टेक्स लग अगर देखा तो यह पूरा जो मुद्दा है यह सिट को विकसी जोन के नागरिकों के लिए है आपने अपने ही पार्टी से अपने बगावत की है प्रशाषन से आपने उनके खिलाप आपने कानूनी लाइश रूप कि है चुकि लड़ाई पब्लिक है तो यह पब्लिक से एक इसके माध्यम से हम बॉंबे हाइप करने वाले हैं तो अबी लोग साथ दे और जल्द बाजी में ट्क्स न भर्याइब जैसा कि देखा आपने बीजेपी की सीनियर नगर सेविका लीना गरट मेडम ने ये पन्वेल महानगरपाली का तरह जो टैक्स इंपोश किया गया है ये तरह से अन्यायकारक उसको आप बता रहे हैं चूंकि यहाँ पर सीटको डेवलप्लेपेंट अथॉर्टी है सारा विका सीटको ने किया है इंफ्रास्ट्रक्चर प्रवाइड करने का पूरा जिम्मेदारी आज भी सीटको के पास है और ऐसे में जब महानगरपाली का एक्ष्ट्रा टैक्स ले रही है तो कहीं कहीं सवाल उठना लाजमी है और अब यह लड़ाई जो है और सिर्फ यह निवेदन तब पक दीजे हमें इजाज़त लेकिन देश दुनिया और मुंबई नॉइंबई के ताजातरीन खबरों के लिए देखते रहे खबरों का नया ड़ा टीवीवर इंडिया नमस्कार